हेलो फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हमने अपना Firebase का पूरा सेटअप पार्ट कंप्लीट किया था, जिसमें हमें गूगल सर्विस फाइल डाउनलोड करनी होती है, बिल्ड आउट ग्रेडल में कुछ चेंजेस करने होते हैं और फिर एक डाटाबेस क्रिएट करना होता है। ये सारा पार्ट कंप्लीट किया था। इस वीडियो में जो collection और डॉक्यूमेंट की हेल्प से डेटा वहाँ स्टोर होता है, फेच होता है, डिलीट होता है, अपडेट होता है, उस कॉन्सेप्ट को सिर्फ चेकआउट करेंगे। अगले वीडियो में हम देखेंगे कि हम कैसे डेटा क्रिएट करते हैं। तो बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं, उससे पहले इंट्रो चला लेते हैं। तो चलिए अब देखते हैं कि collection और डॉक्यूमेंट क्या होते हैं। देखिए, उससे पहले मैं आपको एक चीज़ ये क्लियर कर देना चाहता हूँ, आप ये वाली वीडियो बहुत ही ध्यान से देखना। अगर आपको ये वीडियो क्लियर हो गई तो आपको Firebase का जो कॉन्सेप्ट होता है collection और documents का, वो एकदम पूरा क्लियर हो जाएगा। फिर आपको क्रिएट, रीड, अपडेट, डिलीट, उसमें कोई इशू नहीं आने वाला है। तो इसको एकदम ध्यान से समझिएगा, उसके बाद ही हम अगली वीडियो बहुत ही आराम और ईजी वे में कवर अप कर पाएंगे। तो देखिए, आपको उससे पहले मैप का कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, जो सिर्फ की और वैल्यू पेयर्स पे काम करता है और मैप कुछ भी नहीं होता है। तो अब हम शुरू करते हैं collection और डॉक्यूमेंट को। पहले मैं चलते हैं पावर पॉइंट में और वहाँ एक एग्जाम्पल से समझते हैं। तो चलिए चलते हैं पावर पॉइंट में। तो चलिए यहाँ पे एकदम सिंपल वर्ड्स में पहले समझते हैं। तो देखिए, अगर मैं आपसे पूछूं कि collection क्या होता है बहुत ही सिंपल वर्ड्स में, तो आप ये बोलोगे collection is a group of objects. ठीक है, अब मेरे को आप ये बताइए कि डायरी क्या होता है। डायरी मतलब जो हमें न्यू ईयर पे मिलती है वो क्या होता है। अगर हम बहुत ही सिंपल टर्म्स में बात करें तो diary is a group of pages. तो आप देखिए Firebase में भी हमारा सेम कॉन्सेप्ट होता है, हमें एक collection बनाना होता है जो होल्ड करता है कुछ ग्रुप ऑफ थिंग्स को। ओके, अब इसको एक नेक्स्ट स्लाइड में चल के एक एग्जांपल से समझते हैं, आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। तो देखिए, मान लीजिए हमारी एक क्लास है, उसमें बहुत सारे स्टूडेंट हैं, आपको उनका डेटा आपको स्टोर कराना है। तो आप मैनुअली क्या कर सकते हो, आप एक डायरी लेके आइए, उसके अंदर हर पेज के अंदर आप हर स्टूडेंट का डाटा लिख दीजिए। मान लीजिए पेज वन पे आपने पहले स्टूडेंट का डाटा लिखा, पेज टू पे आपने दूसरे स्टूडेंट का डाटा लिखा और ऐसे ही सो ऑन। तो ये तो हो गए जब हम चीज़ें मैनुअल वे में कर रहे होंगे। अब जब अगर हम डाटाबेस यूज कर रहे होंगे तो तब हम क्या करेंगे, तो देखिए सबसे पहले तो हम एक collection बनाएंगे और उस collection को कोई हम नेम देंगे। मान लीजिए हमने इसका नाम दे दिया स्टूडेंट्स। ओके, अब इसके अंदर हम क्या करेंगे, हम पहला डॉक्यूमेंट बनाएंगे, उसके अंदर जो भी स्टूडेंट वन का डेटा होगा उसको रख देंगे। अब हम क्या करेंगे, दूसरा डॉक्यूमेंट बनाएंगे और इस स्टूडेंट का जो भी डाटा होगा वो हम रख देंगे। अभी हम ये रखेंगे कैसे, ये हम क्रिएट वाले वीडियो में देखेंगे। अभी हम यहाँ पे सिर्फ एक कॉन्सेप्ट समझ रहे हैं कि कैसे डाटा रखा जाता है Firebase में। तो हमने किया क्या, देखिए सबसे पहले तो हमने एक collection बनाया, collection का हमने सिर्फ नेम दे दिया और कुछ नहीं किया, और जो भी हमें डाटा इंसर्ट कराना था उसके लिए हमने एक डॉक्यूमेंट बनाया और डाटा उसमें स्टोर करा दिया। अब ये डॉक्यूमेंट कैसे काम कर रहा है, देखिए सिमिलर जैसे हमारे डायरी में पेजेस हो रहे थे, page number one, page number two, ऐसे ही इसकी एक डॉक्यूमेंट आईडी होगी, ऐसे ही एक दूसरी डॉक्यूमेंट आईडी होगी जिसमें दूसरे बच्चे का डाटा होगा, ऐसे ही जब तीसरी डॉक्यूमेंट आईडी होगी तो उसमें तीसरे बच्चे का डाटा होगा। तो यहाँ पे हो क्या रहा है, जैसे सिमिलरली हम डायरी में अलग अलग पेजेस के ऊपर अलग अलग स्टूडेंट्स का डेटा पुटअप कर रहे हैं, यहाँ पे हम अलग अलग documents के अंदर अलग अलग स्टूडेंट का डेटा पुटअप कर रहे हैं।
तो अब ये कर कैसे रहे हैं, इसको हम देखेंगे कोडिंग वाले पार्ट में। तो अगर हम इस वीडियो को रैप अप करें कि collection और डॉक्यूमेंट क्या होता है, आप collection को एज ए डायरी समझ सकते हो जिसको हमें सिर्फ एक नेम देना होता है, और डॉक्यूमेंट को आप डायरी के पेजेस समझ सकते हो जिनमें हम अलग-अलग डेटा स्टूडेंट्स का रखने वाले हैं। तो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम अपना पहला डाटा क्रिएट करके देखेंगे कि कैसे क्रिएट होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सी या फ्रेंड्स।